Hi guys, my name is Nitish and you are welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में भी हम लोग अपना Deep Learning प्लेलिस्ट कंटिन्यू करेंगे। आज का हमारा टॉपिक है batch normalization. Batch normalization is a technique using which you can speed up your neural networks training. आपके न्यूरल नेटवर्क का ट्रेनिंग को स्पीड अप कर सकता है और थोड़ा और स्टेबल uh, भी कर सकता है Batch Normalization. Uh, बहुत रिसेंटली ये टेक्निक आया है 2015 में और उसके बाद से uh, आजकल ये बहुत यूज़ होता है इन neural networks. तो आज के हमारे वीडियो का गोल है कि इस टेक्निक को हमें इन एंड आउट समझना है, क्यों यूज़ किया जाता है वो समझना है, और फिर Keras में कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है वो भी हमें देखना है। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो चलो गाइज, अपना डिस्कशन हम लोग स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन से स्टार्ट कर रहे हैं कि Batch Normalization होता क्या है। ये डेफिनेशन मैंने इंटरनेट से उठाया है, एक बार इसको रीड आउट करते हैं। बहुत ही सिंपल डेफिनेशन है। यहाँ पे लिखा हुआ है, Batch Normalization is an algorithmic method which makes the training of deep neural networks faster and more stable. कोई भी अगर आपसे पूछ ले कि Batch Normalization करता क्या है, तो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसको यूज़ करने के बाद आपका जो न्यूरल नेटवर्क है उसका ट्रेनिंग फास्ट हो जाता है। फास्ट होने का मतलब कम इपॉक्स में आप कन्वर्ज करने लग जाते हो सही ऑप्टिमल सॉल्यूशन की तरफ, ठीक है। एंड ऑल्सो Batch Normalization आपके न्यूरल नेटवर्क ट्रेनिंग को और ज़्यादा स्टेबल बनाता है। स्टेबल बनाने का क्या मतलब है हम आगे डिस्कस करेंगे। अब Batch Normalization करता क्या है वो आगे लिखा हुआ है। So it consists of normalizing activation vectors from hidden layers using the mean and variance of the current batch. This normalization step is applied right before or right after the non-linear function. ठीक है, सिंपल वर्ड्स में आपको समझाने की मैं कोशिश करूंगा। यहाँ पर एक न्यूरल नेटवर्क है और this is a deep neural network. इसके पास तीन हिडन लेयर्स हैं, ठीक है। सो जनरली आपने ये तो नोटिस किया होगा कि जब हम इनपुट्स भेजते हैं एक न्यूरल नेटवर्क के अंदर तो वो नॉर्मलाइज्ड होते हैं। नॉर्मलाइज्ड होने का मतलब है कि उनका मीन ज़ीरो होता है और स्टैंडर्ड डेविएशन वन होता है, ठीक है। हम ये भेजते हैं। बट Batch Normalization में आप क्या करते हो कि आपका ये जो सारे हिडन लेयर के न्यूरॉन्स हैं इनका जो आउटपुट होता है वही सबसीक्वेंट लेयर के लिए इनपुट का काम करता है। तो Batch Normalization में आप इन एक्टिवेशंस को भी नॉर्मलाइज कर देते हो, दैट्स इट। मतलब इनका भी मीन ज़ीरो हो जाता है और स्टैंडर्ड डेविएशन वन हो जाता है, और ऐसा आप हर हिडन लेयर के लिए कर देते हो, ठीक है। और कहा जाता है ऐसा करने से आपका जो ट्रेनिंग है वो फास्ट भी हो जाता है और स्टेबल भी हो जाता है। अब यही मेन आइडिया है और इस पूरे वीडियो में हम इसको ही डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि Batch Normalization की ज़रूरत क्यों है, ठीक है, वो हम लोग सबसे पहले डिस्कस करते हैं।
मैं आपको दो रीजंस दूंगा कि Batch Normalization क्यों यूज़ करना चाहिए। पहला रीज़न बहुत ही सिंपलिस्टिक है, आ, उसको समझने के लिए आपको पहले ये पता होना चाहिए कि आप इनपुट्स को नॉर्मलाइज क्यों करते हो। ये मैंने आपको कुछ वीडियोस पहले बताया था कि अगर आप एक न्यूरल नेटवर्क के साथ काम कर रहे हो तो इट्स एडवाइजेबल कि इट एडवा-, इट्स एडवाइज्ड कि आप अपने इनपुट्स को नॉर्मलाइज कर दो। जैसे ये एग्जांपल देखो, हमारे पास दो इनपुट कॉलम्स हैं, सी जी पी और आई क्यू, इन दोनों का स्केल अलग है, ठीक है, एक टेंस में है और एक हंड्रेड्स में है, और ये आपका न्यूरल नेटवर्क है। तो हमेशा बोला जाता है कि आपको अपने दोनों या जितने भी इनपुट्स आपके हैं उनको सेम स्केल पे ले आना चाहिए या फिर नॉर्मलाइज कर देना चाहिए। नॉर्मलाइज करने का जनरली मतलब होता है कि मीन ज़ीरो कर देने के लिए और स्टैंडर्ड डेविएशन वन कर देने के लिए। मतलब अगर आप पहले अगर आप स्कैटर प्लॉट प्लॉट करो सी जी पी ए को इस एक्सिस पे रख के और आई क्यू को इस एक्सिस पे रख के, कुछ भी डिस्ट्रीब्यूशन हो सकता है, इस तरीके का कुछ भी हो सकता है। जब आप इसके ऊपर ये ट्रांसफॉर्मेशन अप्लाई करते हो तो जो रिजल्ट है वो ऐसा हो जाता है, मीन सेंटरिंग हो जाती है और वन का स्टैंडर्ड डेविएशन हो जाता है, ठीक है। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन आपको अप्लाई करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? उसका रीज़न ये है कि अगर आप अननॉर्मलाइज डेटा के साथ काम करते हो तो आपका जो कॉस्ट फंक्शन होता है उसका कॉन्टूर कुछ ऐसा होता है, मतलब कुछ ऐसा दिखाई देता है आपको कॉन्टूर जो होता है कॉस्ट फंक्शन का। अब प्रॉब्लम क्या है कि ये एक डायरेक्शन में ज़्यादा स्ट्रेच्ड है और एक डायरेक्शन में कम स्ट्रेच्ड है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि आप बहुत हाई लर्निंग रेट्स के साथ अप्रोच नहीं कर सकते अपने मिनिमा की तरफ, क्योंकि अगर आपने बहुत हाई लर्निंग रेट रख दिया तो आप इस डायरेक्शन में ओवरशूट कर सकते हो, ठीक है। अब ट्रेनिंग इसकी वजह से स्लो हो जाएगा क्योंकि आप लर्निंग रेट जो है वो स्लो रख रहे हो, क्योंकि अगर आपको करना क्या होता है, आपको मिनिमा तक पहुंचना होता है किसी भी पॉइंट से बाय मेकिंग दीज जंप्स। अब ये जितने लंबे जंप्स होंगे उतनी जल्दी आप पहुंचोगे। सिंस आप लर्निंग रेट स्लो रख रहे हो तो आप छोटे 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 स्टेप्स लेके पहुंचते हो। इसीलिए बोला जाता है कि जब आपके पास अननॉर्मलाइज्ड डेटा है तो ट्रेनिंग वुड बी स्लो या फिर अनस्टेबल, ठीक है, क्योंकि आप लर्निंग रेट बहुत ज़्यादा नहीं रख सकते। अब अगर आप अपने डेटा को नॉर्मलाइज कर देते हो तो आपका जो कॉस्ट फंक्शन है उसका कॉन्टूर कुछ ऐसा दिखने लगता है, कुछ ऐसा दिखने लगता है, which is uniform in both the directions. और फिर इसकी वजह से क्या होता है कि आप बहुत स्टेबल तरीके से ऑप्टिमा तक, अपने मिनिमा तक पहुंच सकते हो, ठीक है। So training is faster as well as stable. तो लोगों ने यही सोचा कि अगर इनपुट्स को नॉर्मलाइज करने से ट्रेनिंग स्टेबल और फास्ट हो जाता है तो what if हम ये जो न्यूरॉन्स हैं इनका जो आउटपुट है इसको भी हम लोग नॉर्मलाइज कर दें, क्योंकि इनका जो आउटपुट है वही अगले लेयर के लिए इनपुट का काम करता है। तो this was the main idea behind batch normalization, ठीक है। बट इससे भी ज़्यादा एक और इंपॉर्टेंट रीज़न है जिसकी वजह से Batch Normalization को यूज़ किया जाता है, वो मैं आपको दिखाता हूँ इसके बाद। अब मैं आपको एक दूसरा एक्सप्लेनेशन देता हूँ कि Batch Normalization क्यों यूज़ किया जाता है। और इस एक्सप्लेनेशन को समझने के लिए आपको एक कॉन्सेप्ट समझना पड़ता है जिसका नाम है Internal Co-Variate Shift. और Internal Co-Variate Shift समझने के लिए आपको पहले एक और कॉन्सेप्ट समझना पड़ेगा जिसको बोला जाता है कोवेरिएट शिफ्ट। तो एक बार पहले हम लोग अपना फोकस रखते हैं कोवेरिएट शिफ्ट के ऊपर। सो कोवेरिएट शिफ्ट बहुत सिंपल सा एक कॉन्सेप्ट है और ये बहुत कॉमनली आपको मिलेगा। सो, होता क्या है, आ, ये जो डायग्राम है आप इसके ऊपर फोकस करो और इसके पहले राइट साइड पे फोकस करते हैं, इस साइड पे। सो, कभी-कभी क्या होता है कि मान लो आपके पास ये ट्रेनिंग डेटा है, आप एक क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम के ऊपर काम कर रहे हो और ये आपका ट्रेनिंग डेटा है और ट्रेनिंग डेटा का जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो कुछ ऐसा है। आपने इसके ऊपर मॉडल को ट्रेन किया, ठीक है, और आपका मॉडल कुछ ऐसा बन के आया, ये आपका मॉडल है, ठीक है। बट हुआ क्या कि जब आपने टेस्टिंग करने के लिए मॉडल को निकाला तो आपको ये डेटा दिखाई दिया। अब ये जो डेटा है ना, इस डेटा में अगर आप नोटिस करो तो जो इनपुट है या जो इनपुट कॉलम्स है, बिकॉज ये टू डी डेटा है, जो इनपुट कॉलम्स हैं उसका डिस्ट्रीब्यूशन चेंज हो गया। आप देख सकते हो जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो चेंज हो गया, भले ही आउटपुट का डिस्ट्रीब्यूशन वैसा ही है। ये देख रहे हो आप, अभी भी सेम ही डिसीजन बाउंड्री से रेड और ग्रीन क्लास को डिवाइड कर पा रहे हो, ये वाला चीज़ अभी भी ट्रू है, बट ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है डेटा का ना वो चेंज हो गया। अब बोला जाता है कि कभी अगर ऐसा हो कि आपके इनपुट कॉलम्स का डिस्ट्रीब्यूशन अगर चेंज हो जाता है तो भी आपको अपने मशीन लर्निंग मॉडल को रीट्रेन करना पड़ेगा, भले ही आपका एक्स और वाई इनपुट और आउटपुट के बीच का रिलेशनशिप अभी भी सेम है। यहां पर इनपुट और आउटपुट के बीच का रिलेशनशिप अभी भी सेम है, बट सिंस इनपुट का डिस्ट्रीब्यूशन ही चेंज हो गया, आपका मॉडल इस नए डेटा के ऊपर उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करता। इसी कॉन्सेप्ट को बोला जाता है कोवेरिएट शिफ्ट, ठीक है। इसका एक बहुत अच्छा एक्सप्लेनेशन इस एग्जाम्पल के थ्रू आप देख सकते हो। सो, यहाँ पे मान लो आपने एक सी एन एन को ट्रेन किया to, uh, distinguish between rose and other flowers. और आपने क्या किया, गलती से आपने ट्रेन करते टाइम जो इमेजेस दिए रोज़ के वो सारे के सारे रेड रोज़ थे। तो आपका मॉडल सीख तो गया रोज़ और बाकी के फ्लावर्स के बीच में डिस्टिंग्विश करना, बट जब आपने टेस्टिंग के लिए डेटा दिया तो आपने हर कलर का रोज़ दे दिया, येलो भी दे दिया, वाइट भी दे दिया, पिंक भी दे दिया और बाकी के फ्लावर्स दे दिए। अब अनफॉर्चुनेटली सिंस आपके इनपुट का डिस्ट्रीब्यूशन चेंज हो गया, आपको अपने मॉडल को रीट्रेन करना पड़ेगा, अदरवाइज आपका रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा। भले ही यहाँ पे जो आपका ग्राउंड ट्रूथ था, ग्राउंड ट्रूथ मतलब एक्स और वाई के बीच में जो रिलेशनशिप था, रोज और नोट रोज के बीच में जो रिलेशनशिप था, वो अभी भी सेम है, बट आपका मॉडल सही परफॉर्म नहीं कर पाएगा। इसी को बोला जाता है कोवेरिएट शिफ्ट। ठीक है, अब अगर आपको कोवेरिएट शिफ्ट समझ में आ गया तो let's discuss Internal Co-Variate Shift. ठीक है, उसका डेफिनेशन मैंने यहाँ पे लिखा है। ये डेफिनेशन मैंने जिन लोगों ने Batch Normalization का कॉन्सेप्ट ईजाद किया है उनके पेपर से ही लिया मैंने। इनके हिसाब से, आ, इन्होंने लिखा है, we define Internal Co-Variate Shift as the change in the distribution of network activations due to the change in network parameters during training. ठीक है, अब समझने की कोशिश करना Internal Co-Variate Shift क्या है। मान लो ये एक बहुत डीप न्यूरल नेटवर्क है जहां पे आपके पास मल्टीपल हिडन लेयर्स हैं। ठीक है, तो अब मान लो यहां से एक बार आप क्या करो कि थोड़ी देर इस तरफ में जितने भी लेयर्स हैं इनको भूल जाओ और सिर्फ इतने को इमेजिन करो। इतने को आप एक इंडिपेंडेंट न्यूरल नेटवर्क की तरह इमेजिन करो। तो ऑब्वियसली ये जो पॉइंट है और ये जो पॉइंट है ये आपका एक्स वन और एक्स टू की तरह काम कर रहा है। ठीक है, तो इतने न्यूरल नेटवर्क को ये इनपुट मिल रहा है और इसको ये वाई हैट कैलकुलेट करना है। तो मतलब अपने वेट्स को ये इस तरीके से एडजस्ट करेगा कि ये वाई हैट का वैल्यू सही से निकले। बट प्रॉब्लम क्या है कि ये एक्चुअली इनपुट्स नहीं है, ये, ये एक्चुअली इस हिडन लेयर के आउटपुट है। और सोच के देखो, इस हिडन लेयर के जो आउटपुट हैं वो किस पे डिपेंड कर रहे हैं? वो इन वेट्स की वैल्यू पे डिपेंड कर रहे हैं और इन वेट्स का वैल्यू कॉन्स्टेंटली चेंज हो रहा है। सो बेसिकली कहने का मतलब ये है कि अगर आप इतने न्यूरल नेटवर्क को पकड़ो तो इसको जो इनपुट मिल रहा है उसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है, आप कह सकते हो ये जो इनपुट है, ये जो इनपुट है, इसका जब आप ग्राफ प्लॉट करो तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन है ये कॉन्स्टेंटली चेंज हो रहा है, जिसकी वजह से ये जो आगे का न्यूरल नेटवर्क है इसको ट्रेन होने में बहुत परेशानी होती है और जो ट्रेनिंग होती है बहुत अनस्टेबल होता है, और इसी को बोला जाता है Internal Co-Variate Shift. इसको समझने का एक बहुत आसान तरीका ये है, ये फोटो आपको बहुत अच्छा एग्जाम्पल देगी कि आप यहाँ पे हर बच्चे को इमेजिन करो एज अ हिडन लेयर।
सो, पहले बच्चे को बताया गया पीस, बट उसने आगे भेजा बीस। इस बच्चे ने बीस को बना दिया नीज, इसने बना दिया चीज़ और इसने बना दिया फ्लीस। यही होता है न्यूरल नेटवर्क में। इंफॉर्मेशन कुछ पास होता है बट बार बार कॉन्स्टेंटली चेंजिंग वेट की वजह से जो आपका इंफॉर्मेशन यहाँ तक पहुँचता है उसमें बहुत बदलाव आ जाता है, डिस्ट्रीब्यूशन चेंज हो जाता है और उस डिस्ट्रीब्यूशन के चेंज होने की वजह से आपका जो मॉडल है वो सही से ट्रेन नहीं हो पाता है, ठीक है, और जो आपका ट्रेनिंग होता है वो स्टेबल नहीं होता है। अब Batch Normalization क्या करता है कि वो हर लेयर के एंड में ये इंश्योर कर देता है कि भाई यहाँ पे जो डिस्ट्रीब्यूशन रहेगा वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा, मतलब mu would be zero and standard deviation would be one. तो उसने इतना इंश्योर कर दिया कि हमेशा जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो ऐसा ही रहेगा, मीन सेंटर्ड रहेगा, मीन ज़ीरो और स्टैंडर्ड डेविएशन वन रहेगा। तो एटलीस्ट इतना इंश्योर करने से क्या होता है कि जो आगे के लेयर्स हैं उनको थोड़ा सा एक स्टेबल ग्राउंड मिल जाता है अपना काम करने के लिए, जिसकी वजह से आपका ट्रेनिंग थोड़ा सा इंप्रूव हो जाता है, ठीक है। तो this is the whole intuition behind Batch Normalization. आप क्या कर रहे हो, हर हिडन लेयर के आउटपुट को गॉसियन डिस्ट्रीब्यूशन में कन्वर्ट कर रहे हो, नॉर्मलाइज कर रहे हो, जिसकी वजह से Internal Co-Variate Shift रिड्यूस हो रहा है, जिसकी वजह से ट्रेनिंग फास्ट भी हो रहा है और स्टेबल भी हो रहा है। ऑल्सो एक चीज़ और, अगर Internal Co-Variate Shift होता है, मतलब अगर आप Batch Normalization यूज़ नहीं करते हो तो आपको अपने लर्निंग रेट को थोड़ा सा लो लेकर के चलना पड़ता है, तभी ट्रेनिंग हो पाएगी। ऑल्सो आप जितने भी पैरामीटर इनिशियलाइजेशन कर रहे हो, वेट्स वगैरह, वो आपको बहुत केयरफुली करने पड़ते हैं, अदरवाइज बहुत अनस्टेबल ट्रेनिंग होती है। और इन्हीं सबसे बचने का तरीका है Batch Normalization. तो I hope आपको वाई का आंसर मिल गया कि Batch Normalization को क्यों यूज़ करना चाहिए। अब मैं आपको बताता हूँ कि Batch Normalization एग्जैक्टली काम कैसे करता है, सो that आपको पूरा का पूरा पिक्चर क्लियर हो जाए। आई होप अभी तक आपके अंदर काफ़ी क्यूरियोसिटी आ गया होगा कि Batch Normalization काम कैसे करता है, ठीक है। अब हम लोग समझेंगे एकदम स्टेप बाय स्टेप कि Batch Normalization काम कैसे करता है। ये पार्ट आपको थोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा बिकॉज इंटरनेट पे जो रिसोर्सेज अवेलेबल है ना वो थोड़े कंफ्यूजिंग है, ठीक है। तो ध्यान से देखो, अ, Batch Normalization कैसे काम करता है ये समझने के लिए आपको तीन चार बुलेट पॉइंट्स याद रखने पड़ेंगे। पहला कि जब आप Batch Normalization अप्लाई करते हो तो आप mini-batch gradient descent के साथ अप्लाई करते हो, ये पहली बात आपको याद रखनी है। दूसरी बात आपको याद ये रखनी है कि ये लेयर बाय लेयर बेसिस पे अप्लाई होता है, मतलब if there are multiple layers तो आप चाहो तो किसी एक पे अप्लाई कर सकते हो, दो पे कर सकते हो, तीन पे कर सकते हो, बट होगा हर बार एक बार में एक लेयर के ऊपर, ठीक है। सो ऑप्शनल है, ऐसा नहीं है कि आपने एक लेयर पे लगाया तो आपको सभी के ऊपर लगाना ज़रूरी है, नहीं, इट्स ऑप्शनल, ठीक है। अब देखो <clears throat> समझने के लिए एक सेटअप समझते हैं हम लोग। मान लो हमारे पास ये डेटा है हंड्रेड स्टूडेंट्स का, सी जी पी I Q का डेटा है, उससे हमें प्रिडिक्ट करना है कि प्लेसमेंट होगा कि नहीं, और ये छोटा सा न्यूरल नेटवर्क हम यूज़ कर रहे हैं। सो, पहले मैं आपको दिखाऊंगा कि एक सिंगल लेयर के ऊपर कैसे अप्लाई होता है Batch Normalization, और फिर मैं आपको एक प्रॉपर डीप न्यूरल नेटवर्क पे भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो देखो होगा क्या, न्यूरल नेटवर्क काम कैसे करता है, बहुत सिंपल है। आप यहाँ से एक एक करके ये वैल्यूज़ यहाँ पे इंसर्ट करते हो, ये वेट्स है मान लो, <clears throat> तो आप फॉरवर्ड प्रोपोगेशन करते हो। सबसे पहले फॉरवर्ड प्रोपोगेशन में आप क्या करते हो, आपका ये जो न्यूरॉन है ये वाला, ये क्या करेगा, ये सबसे पहले z कैलकुलेट करता है। Z कैसे कैलकुलेट होगा, W one multiplied by C G P A plus W two multiplied by I Q plus इसका खुद का जो बायस है, ठीक है। फिर आप इस जेड वन वन को भेज देते हो एक एक्टिवेशन फंक्शन में, और इससे कैलकुलेट होता है आपका उस न्यूरॉन का एक्टिवेशन, ठीक है। तो यहाँ पे इस न्यूरॉन के अंदर दो चीज़ें हो रही हैं, पहले आप ये वेटेड सम कैलकुलेट कर रहे हो, फिर आप ये एक्टिवेशन कैलकुलेट कर रहे हो, ठीक है। ये दो काम होते हैं। अब जब आप Batch Normalization अप्लाई करते हो किसी लेयर के ऊपर, मान लो आपने इस लेयर के ऊपर अप्लाई किया, तो Batch Normalization का काम क्या है कि इन दोनों न्यूरॉन्स का जो आउटपुट है उसको नॉर्मलाइज करना। नॉर्मलाइज करने का मतलब मीन ज़ीरो और स्टैंडर्ड डेविएशन वन करना, ठीक है। तो वो करता कैसे है कि वो इंडिविजुअली इन दोनों के आउटपुट्स के ऊपर काम करेगा। अगर यहाँ पे तीन न्यूरॉन्स होते तो तीसरे वाले को भी हम इंडिविजुअली नॉर्मलाइज करते। अब नॉर्मलाइज करने का प्रोसेस क्या है कि आप सबसे पहले जेड वन वन कैलकुलेट करोगे, जैसा आपने यहाँ पे किया। फिर उस जेड वन वन से आप ए वन वन कैलकुलेट नहीं करोगे, आप उसको पहले नॉर्मलाइज करते हो, और फिर इस नॉर्मलाइज्ड वाले को आप Z of Z one one भेजते हो, और फिर आप ए वन वन कैलकुलेट करते हो। सो यहाँ पर बीच में इस जगह पर हमारा नॉर्मलाइजेशन होता है, ठीक है। एक और तरीका भी है कि आप जेड वन वन कैलकुलेट करो, उससे फिर आप ए वन वन कैलकुलेट करो, और फिर ए वन वन को आप नॉर्मलाइज करो। ये दोनों तरीके होते हैं। This is the first way, this is the second way, but ये ज़्यादा पॉपुलर है इसके कंपैरिजन में। तो हम इस वीडियो में ये वाला तरीका लेके चलेंगे।
ठीक है, तो अब ध्यान से देखो हो क्या रहा है कि ये Z11 कैलकुलेट हुआ। अब हमें Z11 से क्या करना है, ये कैलकुलेट करना है। और ये कैसे कैलकुलेट होगा, बहुत सिंपल है, आपको ये करना पड़ेगा Z11 minus mean divided by sigma. ये जैसे ही आप लगाओगे तो आपको ZN11 मिल जाएगा। बेसिकली जो भी ये वैल्यू है इसमें से आप मीन को सब्ट्रैक्ट करके स्टैंडर्ड डेविएशन से डिवाइड कर दोगे। ऐसे ही आप स्टैंडर्डाइजेशन करते हो। बट क्वेश्चन ये है कि ये मीन है क्या और आएगा कहाँ से, ठीक है। तो बहुत सिंपल है, इसीलिए इस पूरी चीज़ का नाम Batch Normalization है। और इसीलिए मैंने यहाँ पे लिखा था कि आप मिनी बैचेस में काम करते हो। देखो आप कैसे काम करोगे कि <clears throat> आप एक बैच साइज डिसाइड करोगे। मान लो आपका बैच साइज है 4, तो आप क्या कर रहे हो, आप एक साथ 4 पॉइंट्स को पकड़ोगे और उसको एक साथ इस न्यूरल नेटवर्क में भेज दोगे। ऑब्वियसली पहले आप इसको नॉर्मलाइज करोगे, सारे पॉइंट्स अभी नॉर्मलाइज नहीं है। नॉर्मलाइज करके आप एक साथ इन 4 पॉइंट्स को यहाँ पे इस न्यूरल नेटवर्क में भेज दोगे, ठीक है। अब इस न्यूरल नेटवर्क में आपने जो इनपुट दिया उसका शेप है 4 क्रॉस 2। आप यहाँ पे डॉट प्रोडक्ट करवाओगे इस 2 क्रॉस 2 मैट्रिक्स के साथ, ठीक है। तो आपको मिलेगा एक 4 क्रॉस 2 मैट्रिक्स, ठीक है। अब उस 4 क्रॉस 2 मैट्रिक्स में आप क्या करोगे, एक 1 क्रॉस 2 बायस जो है बी वन और बी टू, इसको ऐड कर दोगे। इसको ऐड करने से भी आपको 4 क्रॉस 2 मैट्रिक्स ही मिलेगा। सोच के देख सकते हो ये 4 क्रॉस 2 मैट्रिक्स क्या है। ये 4 क्रॉस 2 मैट्रिक्स है कि 4 एक्टिवेशंस इस वाले न्यूरॉन के और 4 एक्टिवेशंस इस वाले न्यूरॉन के। और 4 एक्टिवेशंस क्यों? 1 activation for this data point, 1 activation for this data point, 1 activation for this and 1 activation for this. So basically आपने एक साथ 4 सेट्स भेजे, 4 डेटा, डेटा पॉइंट्स भेजे, चारों का एक साथ, चारों का एक साथ आपने इस न्यूरॉन का एक्टिवेशन कैलकुलेट किया और चारों का एक साथ आपने इस न्यूरॉन का भी एक्टिवेशन कैलकुलेट किया। सो बेसिकली इस जगह पे मेरे पास 4 नंबर्स हैं और इस जगह पे भी मेरे पास 4 नंबर्स हैं, ठीक है। अब आप क्या करोगे, आप म्यू कैलकुलेट करोगे। सो म्यू हो जाएगा इस पॉइंट पे जो आपके पास 4 एक्टिवेशंस हैं, 1 by M I is equal to 1 से M Z one one I, ठीक है। सो बेसिकली आपने जो 4 एक्टिवेशंस ऊपर कैलकुलेट किए, ये चारों आपने उसका मीन निकाल दिया। यहाँ पे एम का वैल्यू 4 है because M is your batch size, यही आपका म्यू बी कहलाता है, ठीक है। एक बार आपने म्यू बी कैलकुलेट कर लिया तो आप बहुत जल्दी, आ, सिग्मा भी कैलकुलेट कर लोगे। और ये रहा फॉर्मूला आपका, आ, स्टैंडर्ड डेविएशन का।
ये रहा आपका फॉर्मूला स्टैंडर्ड डेविएशन का, ठीक है। ऑल्सो एक चीज़ ध्यान देने की है कि आपने ये जो म्यू और सिग्मा भी कैलकुलेट किया है वो आपने इस वाले न्यूरॉन के एक्टिवेशन के लिए किया है, ठीक है। सेपरेटली आप इस वाले के लिए भी अलग से कैलकुलेट करोगे इसके चारों एक्टिवेशंस को पकड़ के, फॉर्मूला सेम रहेगा, बट ये काम आपको दो बार करना है, ठीक है। अब एक बार जैसे ही आपके पास म्यू और सिग्मा आ गया, अब आप क्या करोगे, सारे के सारे इंडिविजुअल आईज को पकड़ोगे, मतलब आपके पास चार एक्टिवेशन है पर न्यूरॉन, आप हर एक्टिवेशन को पकड़ोगे फॉर एवरी न्यूरॉन और उसके लिए ये कैलकुलेट कर दोगे। ये एक एरर टर्म हम लोग ऐड कर देते हैं आ, कि अगर कहीं स्टैंडर्ड डेविएशन ज़ीरो रहा तो ये पूरा टर्म ज़ीरो ना हो जाए इसके लिए, ठीक है। बट या this is the step of normalization. जैसे ही आप ये करोगे आपका जो सारे के सारे एक्टिवेशंस हैं वो ज़ीरो से वन के बीच में आ जाएंगे, बेसिकली उनका मीन ज़ीरो हो जाएगा और स्टैंडर्ड डेविएशन वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये हुआ आपका स्टेप वन। अब आपको एक और काम करना होता है Batch Normalization करने के लिए। देखो अभी तक आपने क्या किया, आपने जेड वन वन कैलकुलेट किया, इसका एक्टिवेशन, और इसको आपने नॉर्मलाइज किया, ठीक है, और ये स्टेप वन था। बट इसके बाद आप क्या करते हो कि आप ये जो नॉर्मलाइज हुआ है ना, इसको आप एक गामा बोल के पैरामीटर होता है उससे मल्टीप्लाई करते हो, और फिर उसमें एक बीटा बोल के एक पैरामीटर होता है, आप उसको ऐड करते हो। अब ये गामा और बीटा क्या है, ये गामा और beta are learnable parameters, learnable parameters, बिल्कुल वैसे ही जैसे आपके डब्लूज और बी होते हैं। सो ये गामा और बीटा का वैल्यू, सही वैल्यू ट्रेनिंग के थ्रू पता चलता है। इनिशियल वैल्यू गामा का वैसे वन रहता है और बीटा का ज़ीरो रहता है। Keras की बात कर रहा हूँ मैं, Keras में जो इंप्लीमेंटेशन है उसमें गामा का इनिशियल वैल्यू वन रहता है, बीटा का वैल्यू ज़ीरो होता है। बाकी बैक प्रोपोगेशन के बाद चेंजेस होते हैं तो इनका वैल्यू कुछ और निकल के आता है। तो आप क्या कर रहे हो, आप पहले स्केल कर रहे हो फिर शिफ्ट कर रहे हो, ये ऑपरेशन कर रहे हो, और इससे आपको मिलता है Z one one B N कह सकते हैं इसको, ठीक है। ये ऑपरेशन करने के बाद आपको ये मिला, और अब आप इसको उठा करके भेजते हो अपने एक्टिवेशन फंक्शन में, जिससे आपको मिलता है आपका ए वन वन, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा स्टेप है, this is the entire step, ठीक है। मैं एक बार समराइज कर रहा हूँ। जेड वन वन आपने कैलकुलेट किया वेटेड सम, उस वेटेड सम में आपने सिंस वेक्टराइजेशन किया था, आपने एक साथ पूरा बैच भेजा था, आपने उसका मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट किया, उससे आपने नॉर्मलाइज किया, और नॉर्मलाइज करने के बाद आपने ये ऑपरेशन लगाया।
ठीक है, जिससे आपको ये मिला, और फिर इसको आपने एक्टिवेशन फंक्शन के अंदर भेजा जिससे आपको ये मिला। अब समझने वाली बात ये है कि ये सेम चीज़ आप अपने सारे न्यूरॉन्स के साथ करोगे, जितने भी न्यूरॉन्स आपके लेयर में हैं, यहाँ पे दो हैं, ये सारा काम दो बार होगा। ऑल्सो एक और चीज़ जिसके बारे में बहुत कंफ्यूजन रहता है, इस न्यूरॉन के लिए इसका खुद का गामा और बीटा पैरामीटर होगा और इसके लिए इसका खुद का गामा और बीटा पैरामीटर होगा। सो अगर यहाँ पे एक और न्यूरॉन होता, उसका खुद का गामा और बीटा पैरामीटर होता। हर न्यूरॉन का खुद का गामा और बीटा पैरामीटर होगा जो वो ऑटोमेटिकली सीखेगा उसका वैल्यू ड्यूरिंग द लर्निंग, ठीक है। अब सोचने की बात यह है कि एक क्वेश्चन आप पूछ सकते हो, क्वेश्चन ये हो सकता है कि देखो पहले हमने जेड वन वन कैलकुलेट किया, फिर हमने उसको नॉर्मलाइज किया। नॉर्मलाइज करने का मतलब है कि हम उसके मीन को लेके आए ज़ीरो पे, स्टैंडर्ड डेविएशन को लेके आए वन पे। इन अ वे आपका डेटा अगर कुछ ऐसा था, अगर आपका डेटा कुछ ऐसा था तो आपने उसको मीन सेंटर किया इस तरीके से, इस तरीके से किया, ठीक है। तो फिर वापस हम किसी और फैक्टर से मल्टीप्लाई क्यों कर रहे हैं और फिर उसमें कुछ और ऐड क्यों कर रहे हैं? बेसिकली हम स्केलिंग और शिफ्टिंग फिर से क्यों कर रहे हैं? ये तो ठीक उसका उल्टा ऑपरेशन हो गया। आपने ये जो ऑपरेशन लगाया स्टैंडर्डाइज करके, आपने ये जो ऑपरेशन लगाया, इसका ठीक उल्टा ऑपरेशन ये है। सोच के देखो ना, यहाँ पे आप एक चीज़ से डिवाइड कर रहे हो और एक चीज़ से सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, यहाँ पे आप एक चीज़ से मल्टीप्लाई कर रहे हो और फिर एक चीज़ से ऐड कर रहे हो, तो इन अ वे आप उल्टा ऑपरेशन चला रहे हो। इनफैक्ट आप ये देख सकते हो, अगर आपने मान लो ड्यूरिंग लर्निंग ये पता किया कि गामा का वैल्यू निकल के आ रहा है लेट्स से सिग्मा बा प्लस ई और बीटा का वैल्यू निकल के आ रहा है मीन, तो इन अ वे जब आप ये पूरा ट्रांसफॉर्मेशन करोगे, जेड वन वन से आप निकालोगे जेड वन वन नॉर्मलाइज्ड, और जैसे ही आप जेड वन वन नॉर्मलाइज से ये वाला ऑपरेशन करके, ये वाला ऑपरेशन करके ये निकालोगे, ये और ये तो एग्जैक्टली सेम हो गया। तो it is very counter intuitive कि हम Batch Normalization में पहले नॉर्मलाइज कर रहे हैं, लेकिन फिर नॉर्मलाइज करने का ठीक उल्टा ऑपरेशन भी कर रहे हैं, स्केल एंड शिफ्ट। तो इसका इंट्यूशन ये है कि कभी-कभी ज़रूरत नहीं होती है Batch Normalization की, कभी-कभी न्यूरल नेटवर्क नहीं चाहता है कि उसके एक्टिवेशंस को आप मीन सेंटर कर दो और स्टैंडर्ड डेविएशन वन कर दो। कभी-कभी किसी तरह के डेटा पे हो सकता है कि वो कुछ डिफरेंट डिस्ट्रीब्यूशन चाहता हो, तो आप क्या कर रहे हो, ये गामा और ये बीटा पैरामीटर के थ्रू आप उसको फ्लेक्सिबिलिटी दे रहे हो।
आप उसको बोल रहे हो कि सुन, अगर तुझे Normalization चाहिए है तो तू कर सकता है, बट अगर तुझे नहीं चाहिए तो गामा और बीटा की वैल्यूज़ को यूज़ करके you can have some other distribution also. So ये फ्लेक्सिबिलिटी देने का तरीका है ये गामा और बीटा पैरामीटर, ठीक है। तो एक बार मैं समराइज कर रहा हूँ हमने क्या सीखा कि हमारे पास अगर कोई न्यूरल नेटवर्क है और हमें अगर उसके ऊपर Batch Normalization लगाना है तो हम लेयर बाय लेयर बेसिस पे लगाएँगे। अगर हमने डिसाइड किया कि किसी पर्टिकुलर लेयर पे हमें Batch Normalization लगाना है, इट मीन्स कि हम उस लेयर के सारे न्यूरॉन्स के ऊपर Batch Normalization लगाएँगे इंडिविजुअली। सो इस न्यूरॉन का एक्टिवेशन को हम अलग से नॉर्मलाइज करेंगे, इसके एक्टिवेशन को अलग से नॉर्मलाइज करेंगे। अब Batch Normalization consists of two stages. Stage one is normalizing, जिसके लिए हम क्या करेंगे, हम बैच का मीन और बैच का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालेंगे और नॉर्मलाइज कर देंगे यूजिंग दिस फॉर्मूला। लेकिन उसके बाद एक स्टेज टू भी होता है जहाँ पे हम स्केल एंड शिफ्ट करते हैं यूजिंग दिस फॉर्मूला। और एक बार जब हम ये सारा काम कर लेते हैं तो फिर हम अपने वैल्यू को एक्टिवेशन फंक्शन में भेजते हैं और एक्टिवेशन को कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। ऑल्सो एक चीज़ याद रखना है, कंफ्यूज नहीं होना है, आप हर न्यूरॉन के ऊपर इंडिविजुअली काम कर रहे हो तो हर न्यूरॉन का खुद का गामा और बीटा पैरामीटर होगा, ठीक है। तो ये हमें अब समझ में आ गई बात, एक सिंगल लेयर पे कैसे काम हो रहा है। एक बार आप डिस्कस करते हैं एक डीप न्यूरल नेटवर्क के ऊपर कैसे काम होगा। अब एक बार गाइज एक डीप हिडन न्यूरल नेटवर्क में, डीप न्यूरल नेटवर्क में कैसे काम हो रहा है Batch Normalization का, वो देख लेते हैं। मान लो आपने डिसाइड किया कि आप इस लेयर के एक्टिवेशंस को बैच नॉर्मलाइज करना चाहते हो, तो आप बेसिकली क्या कर रहे हो, Batch Normalization को आप एक लेयर कंसिडर कर सकते हो। Batch Normalization को इनफैक्ट Keras एक लेयर कंसिडर करता है। तो आप इन अ वे ऐसे इमेजिन कर सकते हो कि इस जगह पर एक लेयर आ गया है, दिस इज़ अ लेयर, ठीक है। अब ये लेयर क्या करेगा, ये दोनों एक्टिवेशंस के ऊपर काम करेगा, ठीक है। और इस लेयर में टोटल मिला के चार लर्नेबल पैरामीटर्स होंगे, ठीक है। एक होगा गामा और बीटा फॉर दिस न्यूरॉन, और एक और गामा और बीटा फॉर दिस न्यूरॉन, ठीक है। सो होता क्या है कि बिल्कुल जो आपका बैक प्रोपगेशन नॉर्मली होता है ना, बिल्कुल वैसा ही काम करता है सब कुछ। आप क्या करोगे ड्यूरिंग, uh, ट्रेनिंग, ड्यूरिंग लर्निंग, आप ग्रेडियंट डिसेंट यूज़ करके गामा को भी अपडेट करोगे। गामा इज इक्वल टू, Gamma minus learning rate times del of, uh, del of loss function by del of gamma. आप जिस तरीके से वेट्स को अपडेट करते हो बिल्कुल सेम तरीके से आप गामा को भी, अ, अपडेट करोगे। ऊपर जो भी इक्वेशंस मैंने दिखाए हैं ये सारे के सारे डिफरेंशिएबल हैं। आप चाहो तो एक बार बैठ करके मैथ्स पूरा का पूरा फिगर आउट कर सकते हो, बट ऑनेस्टली करने की ज़रूरत नहीं है बिकॉज Keras जैसी लाइब्रेरी ने, आ, ये सारा चीज़ इंप्लीमेंट कर रखा है। हमें सिर्फ एक लाइन का कोड लिखना होता है। बस आपको थोड़ी समझ होनी चाहिए कि जिस तरीके से मैंने थोड़ी देर पहले आपको फॉरवर्ड प्रोपोगेशन बताया बिल्कुल उसी तरीके से बैक प्रोपोगेशन होगा, और बैक प्रोपोगेशन होते टाइम आप इनको भी अपडेट करोगे बिल्कुल वैसे ही जैसे आप अपने वेट्स को अपडेट करते हो। ठीक है, तो यही मुझे आपको बताना था। आई होप आपको ये चीज़ समझ में आ गई। गाइस, अभी तक तो हमने देखा कि Batch Normalization ट्रेनिंग के टाइम पे काम कैसे करता है, बट अब हम लोग देखेंगे कि ड्यूरिंग टेस्ट एज इन जब आप एक प्रिडिक्शन करवाना चाहते हो उस टाइम पे Batch Normalization कैसे काम करता है। थोड़ा सा डिफरेंट है, आ, उसका रीज़न बहुत सिंपल है। अगर आपको याद होगा तो होता क्या था कि हम पहले जेड वन वन कैलकुलेट करते थे, आ, फॉर दिस न्यूरॉन, इसको हम लोग नॉर्मलाइज करते थे। बट नॉर्मलाइज करने के लिए अगर आपको याद होगा तो हमें एक मीन चाहिए होता है और एक स्टैंडर्ड डेविएशन चाहिए होता है। तो ये हमें कहाँ से मिलता है? हम एक बैच साइज डिसाइड करते हैं। जैसे मान लो हमारे पास 100 बच्चों का डेटा है तो हमने बैच साइज 4 लिया, तो हम एक बार में 4 बच्चों के डेटा के ऊपर काम कर रहे हैं, तो हमें 4 लोगों का मीन तो मिल गया। बट जब आप टेस्टिंग कर रहे हो या आप प्रिडिक्शन कर रहे हो उस टाइम पे तो आपके पास सिर्फ एक ही क्वेरी पॉइंट है, you have only one query point. तो फिर ये म्यू और स्टैंडर्ड डेविएशन कहाँ से आएगा? This is the main problem and यही पॉइंट पे डिफरेंस आता है। तो ध्यान से देखो आप करते क्या हो, आप एक कॉन्सेप्ट यूज़ करते हो एक्सपोनेंशियली वेटेड मूविंग एवरेज। ये कॉन्सेप्ट हम लोग आगे थोड़ा और डिटेल में पढ़ेंगे, शायद आपने पहले कभी सुना भी हो इसके बारे में। आप क्या करते हो, during training exponentially weighted moving average maintain करते हो। कैसे मैं आपको बताता हूँ। मान लो आपके पास टोटल 100 रोज हैं, आपने 4 का बैच साइज डिवाइड किया तो आपका एल्गोरिदम टोटल मिला के 25 टाइम्स रन कर रहा है इन वन इपॉक, राइट। तो आप क्या करते हो, at the end of one batch, जब पहला बैच किया तो म्यू का एक वैल्यू होगा, let's call it mu B one. जब फिर दूसरा बैच गया तो म्यू का एक और वैल्यू होगा म्यू बी टू, और फिर इस तरीके से म्यू बी ट्वेंटी फाइव तक की अपनी वैल्यूज़ होंगी। आप क्या करते हो, इन वैल्यूज़ को यूज़ करके एक exponentially weighted moving average maintain करके रखते हो फॉर म्यू, और फिर सेम ऐसा ही काम आप करके रखते हो with your standard deviation sigma, ठीक है। और फिर जब ट्रेनिंग ख़त्म हो जाता है तो ड्यूरिंग टेस्ट आप ये जो लास्ट अपडेट हुआ है exponentially weighted moving average of mu, इसको यूज़ कर लेते हो, और जो लास्ट अपडेट हुआ है सिग्मा, सिग्मा में उसको यूज़ कर लेते हो। ठीक है, सो होता क्या है कि जब आप ट्रेन कर रहे होते हो तो आपका हर न्यूरॉन, बेसिकली हर batch normalization layer for every neuron will store four parameters. एक ये स्टोर करेगा गामा, एक बीटा, एक mu exponentially weighted moving average for mu, और एक sigma exponentially moving weighted average for, uh, standard deviation. ठीक है, अब देखने वाली बात यह है कि ये दोनों लर्नेबल पैरामीटर्स होते हैं जिनको ट्रेनिंग के टाइम सीखा जाता है, ये नॉन लर्नेबल पैरामीटर्स हैं। ठीक है, तो मैं एक बार यहाँ पे समराइज कर दे रहा हूँ कि जब ट्रेनिंग होती है तो जब Batch Normalization आप लगाते हो तो for every neuron that you have you will store four parameters. मैं आपको थोड़ी देर के बाद दिखा भी दूँगा। Two will be learnable which is basically gamma and beta, and two will be non learnable. ठीक है, और वो कौन सा होता है? Mu and sigma, exponentially weighted moving average. ठीक है, तो मान लो अगर आपके पास एक हिडन लेयर है जिसमें आपके पास, आ, तीन हिडन यूनिट्स हैं, तो इसके ऊपर जब आप Batch Normalization लगाओगे तो टोटल पैरामीटर्स होंगे थ्री क्रॉस फोर, मतलब कि ट्वेल्व। इसमें से लर्नेबल सिक्स होंगे और नॉन लर्नेबल सिक्स होंगे। ठीक है, I guess आपको ये पूरा पॉइंट समझ में आ गया। So let's now discuss the advantages of batch normalization. हमने सारी चीज़ें वैसे तो पढ़ ली हैं, बट थोड़ा सा और रीआइटरेट कर रहे हैं। First is, uh, batch normalization makes our training more stable. More stable का मतलब है जब आप हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग करते हो तो you can have a wider range of values that you can choose from. ये आपको तब समझ में आएगा जब हम लोग हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग पढ़ेंगे। आपका ट्रेनिंग ज़्यादा स्टेबल होता है और इसलिए आप अपने हाइपर पैरामीटर्स के लिए जो वैल्यूज़ चूज़ कर सकते हो वो एक ज़्यादा बड़े रेंज में चूज़ कर सकते हो। Second is training becomes faster. ये हमने काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया, आ, क्योंकि आपका लर्निंग रेट का जो वैल्यू है that can be set to a higher value. The third advantage is that batch normalization can act as a regularizer, मतलब ओवरफिटिंग में हेल्प कर सकता है। क्यों और कैसे? देखो, अ, बहुत स्ट्रॉन्ग रेगुलराइजर तो नहीं बनता है, लेकिन एक रेगुलराइजेशन इफेक्ट तो होता है। मैं आपको रीज़न देता हूँ ऐसा क्यों है। मान लो ये आपका एक न्यूरल नेटवर्क है और आपने इसके ऊपर Batch Normalization अप्लाई किया। सो होता क्या है कि ये जो न्यूरॉन है इसका हर ईपॉक में, आई एम सॉरी, हर बैच के बाद म्यू और स्टैंडर्ड डेविएशन, मीन और स्टैंडर्ड डेविएशन कैलकुलेट हो रहा है, which is dependent on the batch itself.
और बैच की वैल्यू चेंज होने से इसकी वैल्यू में भी चेंजेस आते हैं और इसकी वैल्यू में चेंजेस आने से एक्टिवेशन में भी चेंजेस आएंगे। और जब एक्टिवेशन में चेंजेस आएंगे तो इन अ वे थोड़ा सा रैंडमनेस इंट्रोड्यूस हो जाता है आपके सिस्टम में, या फिर आप बोल सकते हो थोड़ा सा नॉइस आ जाता है, विच इज़ गुड। इससे क्या होता है कि ओवरफिटिंग थोड़ा सा रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। बट ये इतना स्ट्रॉन्ग रेगुलराइजेशन नहीं है कि आपको कोई रेगुलराइजेशन टेक्निक लगाने की ज़रूरत ही ना पड़े, जैसे कि ड्रॉप आउट। आपको ड्रॉप आउट भी लगाना पड़ेगा। ये इसका काइंड ऑफ एक साइड पॉजिटिव इम्पैक्ट है, साइड पॉजिटिव इफेक्ट है जो रेगुलराइजेशन कर रहा है, but it does not mean कि आप इसको फुल फ्लेजेड रेगुलराइजर की तरह यूज़ करो, ठीक है। And the fourth and the last advantage of using a batch normalization layer is कि Batch Normalization वेट इनिशियलाइजेशन का जो इम्पैक्ट होता है उसको रिड्यूस कर देता है। इसका मतलब वेट इनिशियलाइजेशन उतना क्रूशियल नहीं रह जाता जितना विदाउट Batch Normalization वो होता है, ठीक है। मैं आपको समझाता हूँ क्यों। जब आप Normalization यूज़ नहीं करते हो तो आपका जो कॉस्ट फंक्शन है वो थोड़ा स्ट्रेच्ड रहता है। अब मान लो आपने ऐसा वेट इनिशियलाइज किया जो इस जगह पे है, तो यहाँ से ऑब्वियसली ऑप्टिमम सॉल्यूशन तक पहुँचने में आपको टाइम लगेगा और मेहनत लगेगी। बट जब आप नॉर्मलाइज कर देते हो तो आपका कॉस्ट फंक्शन इस तरीके का यूनिफॉर्म बन जाता है कि आप अलग-अलग वेट इनिशियलाइजेशन करके भी ऑप्टिमल सॉल्यूशन तक आराम से पहुंच सकते हो। तो इन अ वे जब आप Batch Normalization कर रहे हो और आप अपने कॉस्ट फंक्शन को थोड़ा इंप्रूव कर रहे हो तो वेट इनिशियलाइजेशन के जो डिसएडवांटेजेस हैं वो काइंड ऑफ आप रिड्यूस कर रहे हो और एलिमिनेट कर रहे हो, और यही चौ-, चौथा आपका बेनिफिट है, ठीक है। तो मैं एक बार समराइज़ कर देता हूँ। सबसे पहले Batch Normalization आपकी ट्रेनिंग को स्टेबल करता है। स्टेबल करने का मतलब कि आपके जो हाइपर पैरामीटर्स हैं उनका जो वैल्यूज़ है वो आप थोड़े वाइड रेंज में सेट कर सकते हो। ये हम पढ़ेंगे जब हम हाइपर पैरामीटर ट्यूनिंग करेंगे। सेकेंड इज फास्ट हो जाता है ट्रेनिंग, आ, क्योंकि आप हायर लर्निंग रेट सेट कर सकते हो। थर्ड इज इसका कुछ एक रेगुलराइजेशन इफेक्ट भी होता है बिकॉज ऑफ दिस रैंडमनेस, जो कि, अ, म्यू और सिग्मा को कैलकुलेट करने के प्रोसेस में आता है। And the last one is कि आपका वेट इनिशियलाइजेशन का जो इम्पैक्ट है, जो नेगेटिव इम्पैक्ट है, उसको रिड्यूस करता है। यही चार मेन एडवांटेजेस हैं, अगर कोई आपसे पूछे तो आप ये बता सकते हो।
सो Keras में Batch Normalization इंप्लीमेंट करना बच्चों का खेल है एक्चुअली। <laughs> मैंने आपके सामने कोड लिख रखा है। मान लो अगर आप एक न्यूरल नेटवर्क बना रहे हो, अ, जिसमें दो हिडन लेयर्स हैं, एक में तीन यूनिट एक में दो यूनिट, तो आपको अगर Batch Normalization अप्लाई करना है तो आपको कुछ नहीं करना होता, आपको बेसिकली ये लाइन ऐड करना होता है, दैट्स इट। ये आपका पहला लेयर है जिसमें तीन यूनिट्स हैं, आपने इसके आगे Batch Normalization लेयर लगा दिया, ठीक है। उसके बाद एक और यूनिट है, एक और हिडन लेयर है विद टू यूनिट्स, इसके आगे भी आपने ये Batch Normalization लेयर लगा दिया और ये आपका लास्ट लेयर है, आउटपुट लेयर, इसके आगे लगाया नहीं जाता। सो जो भी है बस यही है इम्प्लीमेंटेशन, दैट्स इट, बस इतना ही करना होता है। तो मैं आपको एक कोड दिखाता हूँ जहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको ये दिखाऊंगा कि कैसे आप Keras में Batch Normalization ऐड कर सकते हो, बट साथ ही साथ मैं आपको कंपेयर करके भी दिखाऊंगा कि अगर आप Batch Normalization यूज करते हो तो ज़्यादा फायदा होता है, ट्रेनिंग फास्ट हो जाता है। Let me show it to you. So मैंने कोड पहले से लिख रखा है, आ, मैं आपको बस गो थ्रू करवाऊंगा। सो फाइल्स वगैरह इंपोर्ट कर रखी हैं। This is the data set जिसके ऊपर हम लोग काम कर रहे हैं, क्लासिफिकेशन डेटा सेट है, इसको कॉन्सेंट्रिक सर्कल डेटा सेट बोला जाता है। It's a very famous data set. थोड़ा डिफिकल्ट है ऑब्वियसली, आपको देख के समझ में आ रहा है, इसके ऊपर क्लासिफिकेशन करना थोड़ा डिफिकल्ट काम है। सो, मैंने दो स्ट्रैटेजीज यूज की हैं। पहली स्ट्रैटेजी में I am not using batch normalization, ठीक है, और मैंने ट्रेन किया मॉडल को फॉर दीज पैरामीटर्स 200 ईपॉक्स, और फिर मैंने क्या किया, स्ट्रैटेजी चेंज किया और यहाँ पर मैंने सेकेंड मॉडल बनाया जहाँ पे मैंने Batch Normalization यूज किया है, यू कैन सी, ठीक है। अब एक चीज मैं आपको दिखा दूंगा पहले ही कि यहाँ पे जो हिडन लेयर है इसमें तीन यूनिट्स हैं, तो जब आप इसके ऊपर Batch Normalization लगाओगे तो आपके पास टोटल थ्री क्रॉस फोर ट्वेल्व पैरामीटर्स होंगे, जिसमें से सिक्स आपके नॉन ट्रेनेबल होंगे और सिक्स आपके ट्रेनेबल होंगे। यहाँ पर यू कैन सी जब हमने Batch Normalization लगाया तो देर आर ट्वेल्व पैरामीटर्स, ठीक है। सिमिलरली जब अगले वाले पे लगाया तो देर आर एट पैरामीटर्स बिकॉज हमारे पास टू क्रॉस फोर पैरामीटर्स होंगे, ठीक है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो non trainable parameters are ten, why? Because इस वाले से सिक्स नॉन ट्रेनेबल और इस वाले से फोर नॉन ट्रेनेबल, ठीक है। तो टोटल, टोटल मिला के टेन नॉन ट्रेनेबल पैरामीटर्स हैं और बाकी के सारे आपके ट्रेनेबल पैरामीटर्स हैं, ठीक है। फिर मैंने इस मॉडल को जब ट्रेन किया और फाइनली नीचे जाकर के जब मैंने लॉस, एक्चुअली मैंने जब एक्यूरेसी को प्लॉट किया, ग्रीन वाला कर्व uh, आपका बता रहा है Batch Normalization एंड ब्लैक वाला कर्व बता रहा है विदाउट Batch Normalization. तो यहाँ पर you can see not only training का परफॉर्मेंस बेटर है, ज्यादा एक्यूरेसी आप गेन कर रहे हो, but also you can see कि बहुत कम ईपॉक्स में ही आप ज्यादा एक्यूरेसी अचीव करने लग गए थे। लाइक सिक्सटी तक पहुंचने में, सिक्सटी का एक्यूरेसी पहुंचने में हमारे विदाउट Batch Normalization वाले मॉडल को अराउंड सेवेंटी ईपॉक्स लगे, वेयर एज जस्ट ट्वेंटी ईपॉक्स में ही हम सिक्सटी के एक्यूरेसी पे रीच कर गए थे जब हमने Batch Normalization यूज किया, ठीक है। तो this is the biggest benefit. अब ये तो बहुत छोटा सा डेटा सेट है, आप आगे चल करके बहुत अच्छे अच्छे प्रॉब्लम्स पे Batch Normalization अप्लाई करोगे एंड यू वुड सी ऐसा सच में होता है। ज्यादातर आप नोटिस करोगे सीएनएन के साथ Batch Normalization यूज हो रहा है, बट आप ए एन एन के साथ भी कर सकते हो।
So that was the video guys. I hope मैं आपको Batch Normalization का कॉन्सेप्ट समझा पाया। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करना, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel. Thanks for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।